दोस्तो आज मैं आपको पिछले वीडियो को जो मैंने बताया था इस्टोरेस के बारे में उसमें सेकेंडरी मेमोरी के बारे में किलियर करने जाता हूँ देखें दोस्तो सेकेंडरी मेमोरी के बारे में मैंने बता चुका हूँ कि यह आपको 4 तरका होता है एक होता floppy disk, दुस्तरा होता hard disk और तिसरा होता CD-ROM, चौतरा होता paint drive paint drive को removal disk भी कहते हैं दोस्तो secondary memory क्या है उसके बारे सबसे पहले हम लोग जानते है secondary storage device are used to permanent store the data secondary storage device जो है इसका अपयोग data को permanent store करने के लिए करते हैं जैसे कि आप कुछ बना रहे है मालीजे आप बारेटा बना रहे है resume बना रहे है, कुछ भी बना रहे है अगर आपने उसको save नहीं किया तो तो रह जाएगा आपको primary memory में जब यह आप उसे save करते हैं वो तुरन जाके secondary memory में save हो जाता है अब उसको आप secondary memory में आप floppy disk में save कर ले heart disk में save कर ले cd-rom में save कर ले या फिर paint drive में save कर ले दोस्तों अब है आपका कि it divided on four parts इसको जो है चार भागों में बाटाए गया है कौन-कौन पहले आपका floppy disk है floppy disk क्या है its measured is megawatt इसको हम लोग megawatt में मापते है its capacity is 1.44 MB चुकि इसका capacity बहुत कम है 1.44 MB ही है तो यह आपको data जो है जाना इसको आप नहीं रख सकते हैं इसलिए floppy disk का जो है चलन खतम होते जा रहा है समभ़तों आप साफ खतम ही हो गया है floppy disk next है आपका hard disk hard disk क्या कहा रहा है its measured is terabyte इसको आप terabyte में मापते है its capacity is 1 terabyte 500 gigabyte 200 gigabyte मतलब जिस तरह रुपे आप खर्च कीजएगा उतना आप memory प्राप्त करेंगे जैसे कि आप 1 terabyte का अगर memory लगाते हैं उसमें आपका क्या है 224 GB होता है तो उसमें आप ज्यादा से ज्यादा डाटा को store रख सकते है next है आपका cdo cdo क्या है दोस्तो it is an optical storage medium यह आपका क्या है optical storage medium है capable of head is up to 750 of data इसकी क्या चांता है कि आप 750 MB तक के data को आप store कर सकते है दोस्तो नेक्स्ट में रिमूबल डिस्क के बारे में लिखा है पता है हूँ जिसको paint drive करते है paint drive दोस्तो इसका क्या है कि आप इसको removal disc भी कहते है इसकी इसका भी आपका जो है capable इसकी छमता जो capacity होती है आप अपने मुताविक रख सकते हैं आपको अमान है तो उस आठ जीवी रखिए 16 जीवी रखिए 22 जीवी रखिए 64 रखिए 128 रखिए जादा से जादा आप जो है MB में इसको क्या करते है GB में आप रख सकते हैं यह आपके उपर डिपेंड करता है कि paint drive आप कितने के अपिसिटी का यूज करना चाहते हैं दोस्तों थैंको दोस्तों थैंको फार वाचिंग